Lava Yuva 2 smartphone finally launch हो चुका है। 7000 रुपए में आपको 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। 7000 रुपए में आपको UFS 2.2 की इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। 7000 रुपए में आपको सेकेंडरी नॉइज कैंसलेशन माइक्रोफोन भी मिल जाता है और 7000 रुपए में आपको टाइप सी पोर्ट और साइड फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। लावा ने सच में तबाही मचा दी है। एक सिंगल स्मार्टफोन 7000 रुपए में इतने सारे फीचर्स के साथ में आता है। एक फोन जो इतनी सारी मल्टीटास्किंग कर सकता है। वैसे आप लोग भी मल्टीटास्किंग कर सकते हो। आपको ये फोन कैसा लग रहा है नीचे कमेंट करके बताइए, साथ में वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। लावा ने Lava Yuva 2 finally India market में लॉन्च कर दिया है। 6999 रुपीज में 3 GB का DDR4X का रैम, 64 GB का UFS 2.2 की इंटरनल स्टोरेज। ये स्मार्टफोन आपको 3 कलर्स में मिल जाएंगे। तो चलिए फटाफट से इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें Lava Yuva 2 स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। इसके अलावा 7000 रुपए में आपको सिलिकॉन केस कवर भी दिया है, साथ में 10 वॉट का चार्जर, टाइप सी केबल मिल जाती है और फ्री सर्विस एट होम भी मिल जाता है। Lava Yuva 2 में दो चीज़ें कमाल की मिलती है। सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पे आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। कॉल रिकॉर्डिंग करते वक्त सामने वाले को आवाज़ भी नहीं जाती कॉल रिकॉर्डिंग की।
अपने करंट यानी वर्तमान tariff, prepaid bill, popular recharges और।
इनफैक्ट यूट्यूब को आप लोग बैकग्राउंड में भी स्ट्रीम कर सकते हो। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये है Lava Yuva 2 स्मार्टफोन। ये एक बॉक्सी डिजाइन के साथ में आता है। इसे आप लोग फ्लैट सरफेस पे खड़ा भी कर सकते हो। बैक साइड में आपको ग्लास लाइक बैक पैनल मिल जाता है जो कि फिंगरप्रिंट मैग्नेट को अट्रैक्ट नहीं करता। साथ में यहाँ पे आपको ब्यूटीफुल कैमरा मॉड्यूल भी मिल जाता है। क्योंकि 7000 रुपए है, इस वजह से यहाँ पे आपको नॉच डिस्प्ले मिलता है और थोड़ी सी चिन भी देखने को मिल जाती है। ये फोन किसी भी एंगल से 7000 रुपए का तो बिल्कुल भी नहीं लगता। इनफैक्ट बॉटम में जो स्पीकर, जो पॉट्स है, उनकी जो फिनिशिंग है वो भी सीरियसली टॉप नॉच की लगती है। इसकी डिस्प्ले काफी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे आपको 6.5 इंच का एक HD plus IPS panel मिल जाता है। साथ में 7000 रुपए की प्राइस रेंज के अंदर लावा ने आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड किया है इस डिस्प्ले के अंदर। डिस्प्ले की क्वालिटी काफी सही देखने को मिल जाती है। In fact side viewing angle से कलर फेड भी नहीं होते। आउटडोर में आपको इसमें अच्छी खासी विजिबिलिटी देखने को मिल जाती है प्राइस के हिसाब से, और आपको प्रॉब्लम भी फेस करने को नहीं मिलती। प्रोसेसर काफी दमदार प्रोसेसर मिल जाता है। यूनिसोक का T606 का एक पावरफुल प्रोसेसर मिल जाता है इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के हिसाब से। यहाँ पे आपको Cortex A75, Cortex A55 based cores मिल जाते हैं। AnTuTu score की बात करें तो यहाँ पे आपको 2.5 लाख के पास का AnTuTu score देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट यहाँ पे GPU भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है प्राइस के हिसाब से।
माली G57 का। यहाँ पे हमने एसफाल्ट 8 गेम प्ले करके देखा और ये आराम से प्ले होती है बिना किसी प्रॉब्लम के। इनफैक्ट इस स्मार्टफोन में हमने कॉल ऑफ ड्यूटी भी प्ले किया। ग्राफिक्स में आपको लो ग्राफिक्स का ही ऑप्शन मिलता है और फ्रेम रेट आपको मीडियम देखने को मिल जाती है। इस सेटिंग पे आप लोग इस गेम को प्ले कर सकते हो। हालांकि वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप्स डेफिनेटली देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं कि गेम चलेगी नहीं, वो चल जाती है with some frame drops. Camera की बात करें तो यहाँ पे आपको ड्यूल कैमरा का सेटअप मिल जाता है। 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा f2.2 aperture की ओपनिंग के साथ में एक VGA camera मिल जाता है। मेन कैमरा कलर्स को थोड़ा सा बूस्ट करता है और साथ में शार्पन भी करता है, जो कि काफी अच्छी बात है, क्योंकि इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के अंदर 13 मेगापिक्सल का कैमरा ज्यादा क्लैरिटी नहीं ला पाता। इसलिए अगर आप लोग ध्यान से देखो तो सारी फोटोज में कलर्स थोड़े से उठे हुए नजर आते हैं, कोई कोई कलर एकदम ही एक्यूरेट नहीं है। जैसे कि इस फोटो के अंदर सारे कलर्स में से ये जो पिंक है थोड़ा सा डार्क है कंपेयर टू ओरिजिनल वन। यहाँ पे आपको HDR भी मिल जाता है और वो अच्छी तरीके से काम भी करता है। लाइक यहाँ पे स्काई ब्लू दिखाई दे रहा है और प्लांट भी अच्छे खासे बूस्टेड कलर्स के साथ में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन एकदम ही एक्सट्रीम लेवल पे HDR अगर आप लोग शूट करने जाओगे तो हो सकता है वो फेल भी हो जाए। कार और बाइक काफी स्पीड में चल रही है, फिर भी स्मार्टफोन के कैमरे ने उसे एकदम ही अच्छी तरीके से क्लिक कर लिया विदाउट गेटिंग it blurred, जो कि काफी सॉलिड है इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के हिसाब से। यहाँ पे आपको बुके मोड भी मिल जाता है, जो कि एज डिटेक्शन में कभी कभार फेल हो सकता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बट कलर्स को वो अच्छी तरीके से मैनेज करता है और बैकग्राउंड ब्लर को भी वो अच्छी तरीके से संभाल लेता है। हालांकि लो लाइट या फिर जीरो लाइट में फोटो ना खींचो तो ही बेटर है, क्योंकि इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के अंदर सारे स्मार्टफोन्स के कैमराज लगभग फेल ही हो जाते हैं।
अभी रियर कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, यहाँ पे भी आपको स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता। 1080p 30 FPS पे आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हो।
सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है f2.0 aperture की ओपनिंग के साथ में। आउटडोर में ये काफी डिसेंट फोटोज क्लिक कर लेता है। इनफैक्ट जो कलर्स है उससे भी अच्छी तरीके से बूस्ट करके रखता है ताकि ओवरऑल फोटोज थोड़ी सी अच्छी दिखाई दे। यहाँ पे आपको ब्लर फोटो का ऑप्शन भी मिल जाता है और उसमें एज डिटेक्शन, फेस के कलर्स और ओवरऑल फोटो में जो कलर्स है उसको अच्छी तरीके से मैनेज करता है। HDR भी अवेलेबल है, हालांकि वो ब्राइटनेस को अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पाता ऑन सर्टन सिचुएशंस। और इस प्राइस में आने वाले बाकी स्मार्टफोन की तरह ये स्मार्टफोन भी लो लाइट में थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, क्लैरिटी थोड़ी सी लूज आउट हो जाती है, तो लो लाइट में फोटोज को अवॉइड करो तो ही बेटर है।
सेल्फी कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, 5 मेगापिक्सल का है। यहाँ पे आपको स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता, जस्ट एक सैंपल है, देख लीजिए किस टाइप का वीडियो रिकॉर्डिंग सेल्फी कैमरे से आपको देखने को मिल जाती है।
स्पीकर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर मिल जाता है। इस प्राइस रेंज के हिसाब से आपको एक डिसेंट सा स्पीकर देखने को मिल जाता है। वैसे बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आपको 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है, 10 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है और 10 वॉट का चार्जर आपको बॉक्स में ही मिल जाता है। वैसे प्राइस के हिसाब से यहाँ पे एक्स्ट्रा चीजें भी मिल जाती है। Normally competition rear fingerprint sensor देता है, यहाँ पे आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। कितना क्विक है, कितना रिलायबल है, फटाफट से चेक कर लेते हैं। ये मैंने टच किया, अनलॉक हो गया, टच किया, अनलॉक हो गया, टच किया, अनलॉक हो गया। तो काफी अच्छी तरीके से ये अनलॉक कर रहा है। फेस अनलॉक भी चेक कर लेते हैं। तो ये मैंने बटन दबाया, अनलॉक हो गया, बटन दबाया, अनलॉक हो गया, बटन दबाया, अनलॉक हो गया। हल्का सा मिनी सेकंड का टाइम ले रहा है एनिमेशन का, लेकिन ओवरऑल अच्छी तरीके से काम भी कर रहा है। वेल, साथ में एक और चीज बता दूं, 7000 रुपए में आने वाला Lava Yuva 2 smartphone के अंदर आपको ड्यूल वाईफाई बैंड भी मिल जाता है।
वेल, सॉफ्टवेयर की बात करें तो यहाँ पे आपको Android 12 out of the box देखने को मिल जाता है।
यस, मुझे भी ऐसा लगा कि भाई लेटेस्ट स्मार्टफोन है, एंड्रॉइड 12 के साथ में क्यों आ रहा है। थोड़ी अगर लावा मेहनत करता तो एंड्रॉइड 13 के साथ में आता, तो ये एक वीक पॉइंट नहीं बनता इस स्मार्टफोन का।
सॉफ्टवेयर अपडेट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 1 OS update मिल जाएगा, यानी कि एंड्रॉइड 13 मिल जाएगा। 2 ईयर का क्वार्टरली सिक्योरिटी पैच अपडेट्स भी मिलते रहेंगे। यहाँ पे आपको क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिल जाता है बिना किसी एड्स या फिर ब्लोटवेयर के। हालांकि मेरे वाले स्मार्टफोन के अंदर 100% फ्री गेम का एक लिंक ज़रूर था। ऑल्दो ये कोई ऐप नहीं है, ये सिर्फ ब्राउज़र का एक लिंक है, शॉर्टकट है, जिसे आप लोग आराम से रिमूव कर सकते हो विद इन 2 सेकेंड्स। वैसे सॉफ्टवेयर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको वीडियो डिस्प्ले एनहेंसमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि लिटरली बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। इसके अलावा चार्जिंग एनिमेशन को आप लोग चेंज कर सकते हो, डबल टैप का फीचर मिल जाता है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाती है, रैम एक्सपांड कर सकते हो, ट्रिपल सिम स्लॉट भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको फ्री सर्विस एट होम भी मिल जाती है। वेल, सेंसर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको light sensor, proximity sensor, accelerometer sensor भी मिल जाता है। ऑल्दो जायरो सेंसर यहाँ पे देखने को नहीं मिलता।
सच में लावा ने एक धांसू स्मार्टफोन लॉन्च किया है 7000 रुपए में। आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा Lava Yuva 2, हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। इसके अलावा बहुत मेहनत से आप सभी के लिए कुछ वीडियोस बनाए, जाके चेकआउट कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, this is Vivek signing off.